Hello and welcome. आज computer का थर्ड लेक्चर है। आज के इस लेक्चर में हम बात करेंगे input devices of computer के बारे में और ये input devices of computer का सेकंड लेक्चर है। So let's start. देखिए, इससे पहले वाले लेक्चर में मैंने आपको ये तमाम इनपुट डिवाइसेस के बारे में बताया था और मैंने इनका ओवरव्यू दिया था। मैंने बोला था keyboard, mouse, joystick, track ball, scanner, touch screen, web camera, microphone, ये तमाम तमाम इनपुट डिवाइसेस हैं। इससे पहले मैं आपको बताता हूं मैंने क्या बोला है computer के बारे में। मैंने डेफिनेशन जो बताई थी, मैंने बोला था कोई भी डिवाइस जिस पर हम इनपुट दें, प्रोसेसिंग हो और फिर आउटपुट आए, उसको हम computer बोलेंगे। और फिर बाद में मैंने ये चीज बोली थी, इनपुट, प्रोसेसिंग और आउटपुट हमें एक कैलकुलेटर पर भी देखने को मिलता है, इसलिए हम कैलकुलेटर को भी computer कह सकते हैं। और कोई भी डिवाइस क्यों ना हो जहां पे हमें ये तीन फंक्शन मिले, उसको हम computer बोलेंगे। और मैंने पिछले वाले लेक्चर में keyboard के बारे में बताया आपको मोटा मोटा, माउस के बारे में, joystick, track ball, scanner, touch screen, web camera, microphone. अब ये तमाम क्या है, ये इनपुट डिवाइसेस हैं। इनपुट डिवाइसेस क्या होता है? इनपुट डिवाइसेस वो है जिससे हम डेटा जो है वो एंटर कर सकें computer में, जिससे हम डेटा एंटर करें उसको हम इनपुट डिवाइसेस कहते हैं। अब डेटा क्या है? कोई भी रॉ मटेरियल, कोई भी रॉ चीज जिसको हम एंटर करेंगे, हम टाइप करेंगे। हम क्यों टाइप करेंगे? हम देखेंगे जी क्या है। किसी चीज को हम देखो गूगल में हम गूगल करते हैं, उधर भी हम क्या करते हैं, पहले इनपुट करते हैं, इनपुट के बाद प्रोसेसिंग होती है, उसके बाद आउटपुट आता है। अब इनपुट हमें करने की जरूरत क्यों पड़ती है? अगर हमें किसी चीज के बारे में जानना हो, कोई सर्च करना हो, कुछ सर्च करना हो, फिर भी हम क्या करते हैं, रॉ डेटा को एंटर करते हैं keyboard के जरिए, माउस के जरिए, और ये तमाम तमाम जो चीजें हैं ये हमारी इनपुट डिवाइसेस हैं। हम इनपुट डिवाइसेस को, इसका जो फायदा क्या है, देखो इनपुट डिवाइसेस का फायदा ये है, अगर इनपुट डिवाइसेस नहीं होंगी फिर हम डेटा को एंटर कैसे करेंगे? अगर keyboard नहीं होगा, जब माउस नहीं होगा, अगर ये तमाम चीजें नहीं होंगी फिर हम डेटा को एंटर कैसे करेंगे?
डिफ़िकल्ट हो जाता है इनके बगैर डेटा को एंटर करना, बल्कि होता ही नहीं है, डिफ़िकल्ट नहीं बल्कि हम डेटा को एंटर नहीं कर सकते हैं अगर ये चीज़ें ना हों। इसके अलावा और भी हैं, लेकिन ये कॉमन इनपुट डिवाइसेस हैं computer की। आज हम सिर्फ keyboard के बारे में पढ़ेंगे और आराम से पढ़ेंगे, इतने अच्छे से पढ़ेंगे आपको कभी दोबारा keyboard as a input device भूलेगा नहीं। देखो, मैं थोड़ी सी कहानी पढ़ के बताऊंगा। हालांकि मेरा कहानी पढ़ने का मकसद <clears throat> और कुछ नहीं है, मैं ये सोचता हूं कि आपको अच्छे से समझ आ जाए। किताबें तो आपके पास भी होंगी, इसलिए मैं कोशिश करूंगा कहानी पे कम फोकस करूं और आपको सिर्फ वही बातें बताऊं जिससे आपको अंडरस्टैंड हो जाए। चलिए थोड़ा सा पहले पढ़ लेते हैं, उसके बाद देखते हैं। अब keyboard क्या है? The keyboard is one of the primary input devices which helps in entering data and commands in a computer. The layout of the keyboard is almost identical to a traditional typewriter with additional keys that help in performing specific tasks. A normal keyboard usually has a variety of keys such as alphabetic character keys, function keys, number keys, arrow keys and control keys. The keyboard can be connected to a computer using USB for a wired keyboard or Bluetooth for a wireless keyboard. There is no specific rule for defining the number of keys. However, most keyboard, most keyboards come in two sizes, 84 keys or 101/102 keys. Nowadays, many major brands are also making keyboards with 104 keys or 108 keys for Windows. ये देखिए हमारे सामने keyboard है। अब ये जो मैंने कहानी आपको पढ़ी, ये जो कहानी आपको बताई, मैं इसको ट्रांसलेट करूंगा, ट्रांसलेट करूंगा, लेकिन थोड़ी अच्छी सी पिक्चर लेते हैं। मैंने इसलिए आपके सामने ये तीन keyboard लाए हैं, आपको जो भी अच्छा लगे आप उस पर फोकस कीजिए। हाँ, फिलहाल मैं इस पे फोकस करूंगा। आप देखिए जी, अगर मैं keyboard की बात करूं तो सबसे पहले मैं आपको ये बताऊंगा इसका फाउंडर कौन है, इसका फादर कौन है। मैं सबसे पहले आपको ये बताऊंगा इसका father Christopher Latham Sholes keyboard का फादर है। और ये कौन से keyboard का फादर है मैं आपको ये बताऊंगा। Keyboard कितनी किस्म के होते हैं और इस पे कीज कितनी होती हैं। अगर मैं आपको बताऊं, दुनिया में बहुत सारे कीबोर्ड्स हैं जो हमारे सामने हैं, इसके अलावा भी और बहुत सारे कीबोर्ड्स हैं और डिफरेंट डिफरेंट कीबोर्ड्स पर डिफरेंट नंबर ऑफ कीज मिलेंगी।
कहीं कम होंगी, कहीं कहीं ज़्यादा होंगी। लेकिन मैं स्टैंडर्ड keyboard की बात करूं और क्वार्टी वाले keyboard की बात करूं, आप हाँ बोलोगे ये क्वार्टी क्या है। आप लेआउट पे फोकस कीजिए। अब लेआउट क्या है, लेआउट का मीनिंग ये होता है, देखो ये keyboard के स्टाइल में है, इसमें जो अल्फाबेटिक सेट किए हुए हैं वो किस स्टाइल में है। तो देखो इधर ए बी सी लिखने के बजाय इन्होंने क्या लिखा हुआ है, इन्होंने Q W E R T Y U I O P इस तरह का कुछ लिखा है। तो आप इस पे फोकस कीजिए, क्वार्टी पे, Q W E R T Y, starting के सिक्स वर्ड्स आप इसको देखिए, हमें जहां पे पता चलेगा कि ये लेआउट क्वार्टी है। अगर इसकी जगह जहां पे एजर्टी भी हो सकता है, डिवॉक भी हो सकता है, इंस्क्रिप्ट भी हो सकता है और भी बहुत सारे लेआउट हैं, लेकिन जो मोस्ट जो कॉमन keyboard है वो क्वार्टी है, जो हमें हर कहीं देखने को मिलेगा और हर कोई यूज करता है। इंडिया का अपना keyboard भी है और भी कंट्रीज का, डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज का अपना keyboard होता है। इंडिया का भी अपना है, उसका नाम इंस्क्रिप्ट keyboard है। अभी मैं बात करूंगा, लेकिन सबसे पहले अगर मैं कीज की बात करूं, अगर एक स्टैंडर्ड keyboard है उसमें मिनिमम कीज जो है वो 104 होंगी स्टैंडर्ड, और मैक्सिमम जो है वो 109 होंगी, मैक्सिमम 109 होंगी। अब आप बोल, आप, सॉरी, अब आप बोलोगे 104 और 109 ये कैसे? तो इधर देखिए, जहां पे हमारे सामने keyboard है, ये दो keyboard है, ये भी क्वार्टी वाला है, ये भी क्वार्टी वाला है। अब देखो आप बोलोगे एक जगह 104 है, दूसरी जगह मतलब कहीं 104 और कहीं 109 कैसे है? देखो कहीं पे ये अल्फा न्यूमेरिक ये जो वर्ड्स है ना, ये वाले वर्ड्स, तो देखो जहां पे नहीं लिखे हुए हैं, बहुत सारी जगहों पे लिखे होते हैं, कहीं लिखे होते हैं, कहीं नहीं लिखे होते हैं, इसलिए that's why there is a difference between keyboards. तो कहीं पे 104 मिलेगा और कहीं पे हमें 109 कीज मिलेंगी। मैं आपको आराम से एक एक चीज के बारे में बोलूंगा और keyboard को हम अच्छे से क्लियर क्लियर करेंगे, अच्छे से समझेंगे। फिलहाल हम, हम इसी पे फोकस करेंगे। लेआउट की जब मैंने बात की, अब लेआउट का मीनिंग क्या है? लेआउट का मीनिंग है कौन सी किस नंबर पे लिखा है, इनका सेटअप कैसा है। तो ये सेटअप डायरेक्ट एबीसी नहीं लिखा है जहां पे, इसको क्वार्टी keyboard इसलिए बोलते हैं क्योंकि ये स्टार्टिंग में लिखा हुआ है जहां पे Q W E R T Y, ये क्वार्टी लिखा है, इसलिए हम इसको क्वार्टी लेआउट बोलते हैं। और इसकी जगह, क्वार्टी की जगह A Z E R T Y J भी हो सकता है और इसकी जगह D V O R A K J भी हो सकता है। अब देखो, अगर जहां इसकी जगह जे वाला होता फिर हम बोलते जे keyboard अजाटी लेआउट में है, या इस keyboard का लेआउट क्या है, अजाटी है। इस इस वाले अगर इसकी जगह जे होता, डिवॉक होता, तो हम बोलते जे कौन सा लेआउट है इस keyboard का, तो हम बोलते डिवॉक लेआउट है। इंडिया का अपना keyboard है, इंडियन गवर्नमेंट का, उसका नाम है इंस्क्रिप्ट, उसका नाम है इन उसका नाम है इंस्क्रिप्ट। एक्चुअली जे इंस्क्रिप्ट जो है, जे ट्वेल्व इंडियन स्क्रिप्ट से इसमें हमें ट्वेल्व इंडियन स्क्रिप्ट्स मिलेंगी। और, और जो इंडियन इंडिया का keyboard है इंस्क्रिप्ट, इसमें हमें कीज़ एक सौ चार या एक सौ पाँच मिल सकती हैं। I hope आपको जहां तक क्लियर हुआ होगा। अब एक और क्वेश्चन है, क्वेश्चन ये है, ये एबीसी आगे पीछे क्यों लिखी है इन्होंने, इनको क्या एबीसी एक प्रॉपर मैनर में लिखना नहीं आती, ये ऐसे क्यों किया है? तो बात ये है, स्टार्टिंग में जब अभी स्टार्ट हो रहा था काम, टेक्नोलॉजी इतनी ज़्यादा एडवांस नहीं थी और ये computer, ये कीबोर्ड्स ये जाम हो जाते थे बहुत जल्दी, और एबीसी जिस तरह से हर एक इंसान को पता था वो बहुत जल्दी जल्दी टाइप कर लेते थे, इसलिए जल्दी जल्दी टाइपिंग कर, कर लेते थे वो, और इसलिए उसको चेंज कर दिया। चेंज इसलिए किया क्योंकि keyboard जाम हो जाता था, उसके बाद फंक्शन हैंग हो जाता था, इसलिए अलग-अलग लेआउट लाए। क्वालिटी वाला लेआउट है, अब जे अजाटी है, डिवोक है, ये अलग-अलग कंट्रीज का लेआउट है। इंस्क्रिप्ट जो है वो इंडिया का है। एबीसी इसलिए यूज नहीं किया क्योंकि इससे टाइपिंग पहले बहुत जल्दी फास्ट होता था, जिसकी वजह से keyboard hang, computer hang, जाम हो जाती थी कीज, इसलिए इसको चेंज किया और अलग-अलग लेआउट दिए। और मैंने इंडिया की बात की, हमारा इंडिया का इंस्क्रिप्ट keyboard है जो कि कॉमन नहीं है, हर कोई यूज नहीं करता है। हो सकता है ऑफिशियल कहीं गवर्नमेंट लेवल पे कहीं कहीं यूज होता हो, लेकिन इतना ज़्यादा यूज नहीं होता। हम भी क्वार्टी ही इस्तेमाल करते हैं, क्वार्टी वाला लेआउट। अभी मैं आपको बोलूँगा, देखो जे keyboard है, अगर मैं जहां ए दबाऊंगा ना, ए टाइप करूंगा, ए पे क्लिक करूंगा, तो मुझे स्क्रीन पे भी ए ही क्लिक दिखेगा, ए ही शो होगा। अगर मैं अपना नाम लिखूंगा तो मैं जैसे नाम लिखा मैंने जहां पे टाइप किया, तो मुझे इधर भी वही स्क्रीन पे वही शो होगा।
अब ये कैसे, ये जादू कैसे होता है, what's the magic behind this? तो ये चीज कंट्रोल कौन करता है? तो ये चीज keyboard कंट्रोलर होता है जो इसको कंट्रोल करता है। और देखिए मेमोरी, मैंने आपको बताया इनपुट, प्रोसेसिंग और आउटपुट, उसके बाद हम स्टोर कर सकते हैं। स्टोर के लिए मेमोरी चाहिए होती है, कुछ तो परमानेंट मेमोरी होती है और कुछ नॉन परमानेंट मेमोरी। अब ये जो है की के स्ट्रोक, जैसे मैं लिखूंगा P A W A N, मैंने ये लिखा अपना नाम, तो ये मुझे जहां पे स्क्रीन पे शो हो जाएगा। और ये कुछ देर तक ये जो मैंने स्ट्रोक्स, ये, ये जो मैंने इस पे क्लिक किया, ये होल्ड हो जाएगा। कुछ देर के लिए रैंडम एक्सेस मेमोरी में मैंने जो काम किया है उसमें चला जाएगा और पता चलेगा कि मैंने अभी कौन सा फंक्शन किया, मैंने कौन सी की पे क्लिक किया, मैंने कौन सी की पे स्ट्रोक किया। और इसको हम बोलते हैं जहां पे मेमोरी को, keyboard की की स्ट्रोक की मेमोरी को स्टोर किया जाता है, की स्ट्रोक को स्टोर जहां पे किया जाता है उसको हम बोलते हैं keyboard बफर। Keyboard बफर। अब देखो keyboard बफर क्या है? Keyboard बफर यही है, keyboard बफर ये क्या है? अगर मैं एम लिखूंगा जहां पे, मुझे एम जहां पे भी शो होगा स्क्रीन पे, क्लियर। इसके बाद ये थोड़ी देर तक रैम में, रैंडम एक्सेस मेमोरी में स्टोर हो जाएगा। और रैंडम एक्सेस मेमोरी में जिस जगह ये स्टोर होगा उसको हम बोलेंगे keyboard बफर। अभी देखो मैं आपको बताऊंगा कि इसके बारे में कि keyboard पर कौन-कौन सी कीज होती है और किस-किस का क्या-क्या फंक्शन है। मैं थोड़ा जल्दी जल्दी बताऊंगा क्योंकि लेक्चर ज़्यादा लंबा नहीं होना चाहिए, अगर लंबा होगा फिर आपको ही बोर हो जाएगा। अब मैं क्या करूंगा आपको, देखो मैं कहानी इसलिए नहीं बता रहा, मैं भी चाहता तो मैं भी लिख के ले आता और मैं भी पढ़ के बता देता, लेकिन किताबें तो आपके पास होंगी, आप भी पढ़ सकते हैं। लेकिन मेरा मकसद यही है कि आपको अच्छे से समझ आए और अंडरस्टैंड हो जाए और कभी ना भूले। अभी आप फोकस कीजिए सबसे पहले वाले वर्ड पे। अब मैं इसके लिए ना दूसरा, दूसरा वाला लूंगा, दूसरा वाला keyboard लूंगा मैं, जहां पे जे वाला लूंगा।
और जे क्यों लिया, इसके पीछे रीज़न ये है कि जहाँ पे अच्छा अच्छा लिखा हुआ है, इसलिए मैंने जहाँ पे आपके सामने जे लाया। सबसे पहले हम बात करेंगे इस वाले की, इसको बोलेंगे हम एस्केप की। वेरी फर्स्ट की जो है ये है एस्केप की। अब एस्केप की का क्या मीनिंग है, एस्केप की क्या होता है? देखो एस्केप से ना अगर हम स्क्रीन पे कुछ लिख रहे हैं ना, अगर स्क्रीन पे मैं कुछ भी लिख रहा हूँ, ए बी सी जो भी मर्जी लिख रहा हूँ मैं, और उसके बाद अगर मैं जे करता हूँ तो जे वाला ए बी सी कैंसिल हो जाएगा, मैं बैक टू होम आ जाऊंगा, मैं बैक टू होम आ जाऊंगा। मैं जिस पेज पे काम कर रहा हूँ, अगर मैं कहीं और काम कर रहा हूँ आगे तो मैं पीछे आ जाऊंगा, मैं होम पेज पे आ जाऊंगा, मैं बैक पे आ जाऊंगा, और जे जो मैं काम कर रहा हूँ जे कैंसिल हो जाएगा। एस्केप का यही मीनिंग है। एस्केप का क्या मीनिंग है? जैसे एस्केप का जनरली अगर हम इंग्लिश की बात करें तो एस्केप होता है बचना। तो अगर मैं जहाँ पे काम कर रहा हूँ, if I am if I am writing something, तो अगर मैं जहाँ पे एस्केप का बटन दबाऊं तो क्या हो जाएगा, जी कैंसिल हो जाएगा और मैं पहले वाले पेज पे आ जाऊंगा। देखो एस्केप का यही मीनिंग है। उसके बाद हो सकता है आपको क्लियर ना दिख रहा हो, लेकिन जे एफ वन से एफ ट्वेल्व तक लिखे हुए हैं, इसको हम बोलते हैं फंक्शनल कीज। अब मैं आपको बताऊंगा फंक्शनल कीज क्या होती है, इनका क्या काम है। तो फंक्शनल कीज एफ वन से लेके एफ ट्वेल्व तक फंक्शनल कीज होती है। जे मेरे और आपको हम हम इतना ज़्यादा इनको यूज़ नहीं करते, इनको बहुत जो इंटेलेक्ट जिनको बहुत ज़्यादा कुछ काम करना पड़ता है, कुछ प्रोग्राम कुछ प्रोग्राम करना पड़ता है, प्रोग्राम मीनिंग कुछ और तैयार करना पड़ता है, कुछ बनाना पड़ता है computer पे, वो ज़्यादा यूज करते हैं। और इनको हम प्रोग्रामेबल कीज भी बोलते हैं। कॉमन लोग इनका इस्तेमाल बहुत कम करते हैं। अभी मैं आपको बताऊंगा नेविगेशनल कीज। अब देखो नेविगेशनल कीज क्या होता है। नेविगेशनल कीज हम बोलते हैं, इसको हम कर्सर कंट्रोल कीज भी बोलते हैं और एरो कीज भी बोलते हैं। जैसे जहां पे, हाँ जहां पे लिखा है page up, page down, end और होम। ये जो फोर है ना, home, page up, page down और एंड। साथ में ये जो एरो कीज है ना, ऊपर वाली तरफ, नीचे वाली तरफ, इस साइड, इस साइड, इनको हम बोलते हैं नेविगेशनल कीज। देखो इनका फंक्शन क्या है, इनका फंक्शन हमें इन वर्ड से ही पता चल जाएगा। अगर हम होम पे क्लिक करेंगे तो हम डायरेक्टली होम पे चले जाएंगे। अब होम क्या अपने घर में नहीं जाएंगे हम, जो स्क्रीन, जो computer का फर्स्ट पेज होगा, जो जैसे हमारा फ़ोन का, देखो हमारे पास फ़ोन है और जो हमारा वॉलपेपर होता है या जो स्टार्टिंग वाला पेज होता है, आप जे मान लो, अगर हम जे दबाएंगे होम, होम पे क्लिक करेंगे तो हम पहले पेज पे आ जाएंगे, हम स्टार्टिंग पॉइंट पे आ जाएंगे। अगर हम पेज अप पे क्लिक करेंगे, इसको दबाएंगे तो हम पेज जो है वो अप हो जाएगा।
पेज डाउन पे तो पेज डाउन हो जाएगा। अगर हम कुछ लिख रहे हूँ और उसके बाद हम एंड पे क्लिक करें तो क्या हो जाएगा, हम एंड पे पहुंच जाएंगे। और जी देखो ये एरोज का क्या मीनिंग है, एरोज का यही मीनिंग है, अगर हम कर्सर इस तरफ छोड़ेंगे, अगर हम कर्सर इधर रख, इधर रखेंगे हम कर्सर और फिर एरो दबाएंगे इस साइड वाला, तो हमारा क्या होगा, तो जे भी आगे वाली तरफ जाएगा, कर्सर आगे वाली तरफ जाएगा। इधर रखेंगे कर्सर इस तरफ जाएगा, अगर इसको क्लिक करेंगे कर्सर नीचे, इसको क्लिक करेंगे कर्सर ऊपर जाएगा। <clears throat> अभी मैं आपको बताऊंगा टॉगल कीज के बारे में। <clears throat> टॉगल कीज क्या है, देखो अभी ये हमें अल्फ़ाबेट दिख रहा है ना, अल्फ़ा न्यूमेरिक लेटर्स दिख रहे हैं, न्यूमेरिक हालांकि इस पर नहीं दिख रहा है मुझे, लेकिन जो अल्फ़ा, जो अल्फ़ाबेटिक जो लेटर्स हैं ए बी सी ये दिख रहे हैं। अगर हमें छोटा करना हो या बड़ा करना हो तो हम क्या करते हैं, इस कैप्स लॉक को हम क्या करते हैं, लॉक की, कैप्स लॉक की को यूज करते हैं। और इसके साथ साथ एक और नंबर वाली कीज़ है, इसके लिए मैं नंबर वाली कीज़ के लिए आपको ये वाला बताता हूँ। देखो जहाँ पे जे नंबर वाली कीज़ है ना, इसको भी हम नम कीज़, इसको भी हम क्या बोलते हैं, इसको भी हम टॉगल कीज़ बोलते हैं। और स्क्रॉल जहाँ कहीं लिखा होगा, स्क्रॉल मुझे अभी दिख नहीं रहा है जहाँ पे, तो स्क्रॉल भी इधर ही कहीं होता है, इसकी लोकेशन ऐसी ऊपर <clears throat> ऊपर वाली तरफ है। तो caps lock, num keys, scroll, insert keys, ये क्या है, ये टॉगल कीज है। इससे क्या होता है, इससे चेंज हो जाता है। अब नम कीज क्या है जी, अब ये देखो कहाँ पे है, जे है, जे है नम कीज, नम कीज जे है। अगर मैं इस पर क्लिक करूंगा ना तो मैं एक दो लिख सकता हूँ, अगर मैं दोबारा से क्लिक करूंगा फिर मैं एक दो नहीं लिख पाऊंगा, ये लॉक हो जाएगा। और स्क्रीन लॉक का भी क्या मीनिंग है, स्क्रॉल लॉक का, स्क्रॉल लॉक का यही मीनिंग है। अगर मैंने एक बार क्लिक किया तो स्क्रॉल कर सकता हूं मैं, अगर मैं दोबारा दोबारा से क्लिक करूंगा फिर मेरा स्क्रॉल जो है वो लॉक हो जाएगा, फिर मैं स्क्रॉल नहीं कर पाऊंगा। और इंसर्ट की का क्या मीनिंग है, अगर मैं इंसर्ट पे क्या करूंगा, क्लिक करूंगा, उसके बाद मैं लिख सकता हूं वहां पे, ये इंसर्ट का, इंसर्ट की का मीनिंग है। अभी आ जाइए पुराने वाले, इस पे ही आते हैं, चलो इस पे आ जाते हैं, इसी पे देखते हैं। अब मॉडिफायर कीज क्या है, Modifier keys are those keys which can not work lonely alone, जो वर्क नहीं करती हूँ उनको हम मॉडिफायर कीज बोलते हैं। इसको हम कॉम्बिनेशनल कीज भी बोलते हैं। अब देखो, अगर आपके पास computer है, अगर आपके पास keyboard है और आप इस पे क्लिक करोगे, शिफ्ट पे क्लिक करोगे, अगर आप शिफ्ट पे क्लिक करो, कंट्रोल पे क्लिक करो, अल्ट पे क्लिक करो और फंक्शन कीज पे क्लिक करो, तो ये फंक्शन नहीं करेंगी, ये काम नहीं करेंगी। आप इसको अल्ट को क्लिक करो या इसको क्लिक करो या शिफ्ट को क्लिक करो तो क्या होगा, सिर्फ इन पे क्लिक करने से काम नहीं चलता, ये फंक्शन नहीं करती, इनको कुछ पता नहीं चलता, ये अनकॉन्शियस है।
ये सिर्फ अगर इनके साथ में हम डायरेक्टली, जैसे ये है कंट्रोल है ना, ये कंट्रोल है, अगर इसके साथ हम ए को क्लिक करेंगे, दोनों को अगर साथ में क्लिक करेंगे तभी जाके ये फंक्शन करेंगी। सिर्फ ए को ही नहीं बल्कि हमें जो भी जरूरत पड़ेगी जहां जहां जिसकी हम कंट्रोल के साथ उसको यूज करेंगे, शिफ्ट के साथ उसको यूज करेंगे, अल्ट के साथ उसको यूज करेंगे, ठीक है। और कंट्रोल अगर, कंट्रोल और ए को अगर हमने क्या किया, इकट्ठा क्लिक किया तो पूरा पूरा पैरा जो हम लिख रहे होंगे वो सिलेक्ट हो जाएगा। अभी देखो ये मॉडिफायर कीज होती हैं, इनको हम मॉडिफायर कीज बोलते हैं, कॉम्बिनेशनल कीज बोलते हैं। और कॉम्बिनेशनल कीज का ही क्या मीनिंग है, ये कॉम्बिनेशन में काम करती हैं, ये अकेले काम नहीं करती। ये मीनिंग है कॉम्बिनेशन का। और इसके लिए मुझे इनके साथ किसी और को भी दबाना पड़ेगा तभी जाके ये वर्क करेंगी। अभी देखो और भी बहुत सारी कीज हैं। अभी आने वाले लेक्चर में ना मैं आपको बताऊंगा, अगर कंट्रोल ए को मैं करूंगा तो सिलेक्ट हो जाएगा, अगर कंट्रोल प्लस बी को करूंगा बोल्ड हो जाएगा, अगर कंट्रोल प्लस सी को मैं क्लिक करूंगा तो कॉपी हो जाएगा। इस तरह का ये जो ट्रिक्स, इस तरह की ये जो कॉम्बिनेशनल कीज हैं मैं फिर अच्छे से एक्सप्लेन करूंगा, लेकिन ये आने वाले लेक्चर में ही होगा। अभी मैं आपको बताऊंगा प्रिंट स्क्रीन की के बारे में बता दिया। अब ये देखो सबसे लंबी की, सबसे लंबी की, इसको हम बोलते हैं स्पेस बार की। अगर मैं लिख रहा हूँ Pawan, P A W A N, मुझे कुमार लिखना है, अगर मैं कुमार लिखूंगा मुझे क्या करना पड़ेगा, मुझे बीच में पवन के बाद ये स्पेस देना पड़ेगी, जहाँ पे, जहाँ पे स्पेस देने के लिए मुझे इस बटन पे क्लिक करना पड़ेगा, इस की पे मुझे क्लिक करना पड़ेगा, तभी जाके क्या होगा, मैं स्पेस दे पाऊंगा। ठीक है, अभी मैं आपको बताऊंगा डिलीट की के बारे में। अब डिलीट की ये देखो ये है, अब इसका क्या मीनिंग है डिलीट की का? डिलीट की का जो मीनिंग है, अगर जो भी हम कर रहे होंगे कुछ भी तो वो डिलीट हो जाएगा। अब विंडो कीज देखो, इधर विंडो तो नहीं लिखा है, लेकिन इसको हम विंडो कीज बोलते हैं। इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं विंडो कीज। इससे क्या होगा, हम स्टार्ट मेन्यू पे चले जाएंगे। जो स्टार्टिंग में मेन्यू है जहां बहुत सारे फंक्शंस हमें मिलेंगे, बहुत सारे ऐप्स मिलेंगे, हम वहां पे पहुंच जाएंगे। वहां पे हमें ऑप्शंस आएंगे कि कौन सा हमें कौन सा ऐप चूज करना है और कहाँ हमें जाना है, वो विंडो की का ये काम विंडो की का है। देखो अभी मैंने आपको क्या क्या बताया, मैंने बोला keyboard के बारे में, इसका फादर कौन है, इसका फादर क्रिस्टोफर लैंथम शोल्स। और मैंने बोला कीबोर्ड्स कितने टाइप्स के होते हैं, तो बहुत टाइप्स के होते हैं keyboard.
और हर कंट्रीज़ का, हर एक कंट्री का अलग अलग keyboard हो सकता है। इंडिया का भी अलग है, जिसका नाम इंस्क्रिप्ट है, उसमें 104 या 105 बटन्स हैं, कीज़ हैं। लेकिन अगर मैं क्वार्टी लेआउट की बात करूं, मैंने आपको बताया कि लेआउट हमें, लेआउट से क्या मुराद है, लेआउट हम किसको कहते हैं। तो स्टैंडर्ड keyboard में हमें मिनिमम 104 और मैक्सिमम 109 मिले मिलेंगे कीज़। फिर मैंने बोला keyboard बफर क्या होता है, जहां हम देखो कुछ भी लिखते हैं, कुछ भी टाइप करते हैं और जो रैम में स्टोर होता है की स्ट्रोक, उसको हम keyboard बफर बोलते हैं। फिर मैंने बोला लेआउट क्वार्टी ही नहीं है, इसके अलावा अजर्टी भी है, डिवोक है, इंस्क्रिप्ट है, इसके अलावा और भी बहुत सारे हैं। मैंने आपको बोला ए बी सी डी सीधा क्यों नहीं लिखा है, तो ए बी सी डी इसलिए नहीं लिखा क्योंकि ऐसा करने से हैंग हो जाता था, ऐसा करने से जाम हो जाता था, इसलिए अलग अलग ये टाइपिंग को डिफ़िकल्ट बनाने के लिए इस तरह का लेआउट हमने चूज़ किया। हमने नहीं बल्कि जिन्होंने भी तैयार किया उन्होंने चूज़ किया। उसके बाद मैंने आपको बोला कीज़ के बारे में, फंक्शनल कीज़ के बारे में बोला मैं, मैंने आपको, मैंने बोला फंक्शनल कीज़ को हम प्रोग्रामेबल कीज़ भी बोलते हैं। नेविगेशनल कीज़ के बारे में बोला, टॉगल कीज़ के बारे में, मॉडिफायर कीज़ के बारे में, एस्केप कीज़ के बारे में, print screen, space bar, enter, back space, delete, window keys, open star. Window keys का क्या मीनिंग है, जहाँ पे हम ओपन मेन्यू में पहुंच जाते हैं। आई होप आपको अच्छे से लेक्चर क्लियर हुआ होगा। अगर आपको मेरा पढ़ाना थोड़ा फास्ट लगता है, मेरी स्पीड थोड़ी सी फास्ट लगती है, तो आपके पास ऑप्शन है, you have option, you can lower my voice, my speed. आपको यूट्यूब पे जाना है, जहां जो साइड पे तीन बटन, तीन ऐसे लगे होते हैं, इस पे अगर आप क्लिक करोगे आपको ऑप्शन आएगा। आपको, आपको क्या करना है, उधर जाना है एडवांस में, और उधर ही देखना आपको कहीं मिल जाएगा कि स्पीड कहाँ से कहाँ से कम होगी। अगर आपको ज़्यादा लगती है आप स्पीड को कम कर सकते हैं, अगर कम लगती है किसी को वो ज़्यादा कर सकता है। और अगर आपको जो लेक्चर अच्छा लगे आप लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। इससे क्या होगा, इससे मोटिवेशन आता है, बाकी कुछ नहीं। और मुझे लगता है कि आपको लेक्चर अच्छे से समझ आया होगा। तो आने वाले लेक्चर में हम इनपुट्स को और जितने भी बचे हैं अच्छे से क्लियर करेंगे। तो आज का लेक्चर ख़त्म करता हूँ। Thank you and bye.